चलो स्टार्ट करें हम लोग। तो बच्चों financial and strategic management last lecture में एक बार जो भी पढ़ा था वापस एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सभी के पास में सेपरेट बुक है, राइट? ऐसा मैं सोच के चल रहा हूँ। ला दे दे मुन्ना। हाँ होता है ना ये, हाँ हाँ डन। चलो बढ़े क्या हम लोग आगे? हाँ यूएसबी ये ठीक है, डन। चलो यार, तो बच्चों हमने लास्ट लेक्चर में फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या क्या चीजें देख ली थी। fm का बेसिकली मतलब क्या है, है ना, फाइनेंस का मतलब क्या है और मैनेजमेंट यानी क्या। देखो मैनेजमेंट का मीनिंग हर एक बच्चे को यहाँ पे पता है, आसान भाषा में किसी और से काम करवा के लेना, चीजों को मैनेज करना, टू अचीव our गोल। अब यहाँ पे कौन सा गोल रहेगा रे बाबा? ऑर्गेनाइजेशन का गोल क्या है? प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना, शेयर होल्डर्स की वेल्थ मैक्सिमाइज करना, प्रॉफिट अर्न करना और अल्टीमेटली उसकी वजह से शेयर होल्डर्स का वेल्थ मैक्सिमाइज होगा। यस और नो? तो यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, परम धाम है। तो बस यही काम किसी और से करवा के लेना है। अब यहाँ पे मुझे एक बात बताओ, रिलायंस कंपनी का डायरेक्टर जो है मुकेश अंबानी, क्या वो खुद काम करता है क्या कहीं पे भी जाके? नो, वो किसी ना किसी से करवा के लेते हैं। इसीलिए तो हम लोग बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स यानी क्या है, एक प्रकार से मैनेजमेंट ऑफ द कंपनी। और फिनांस का मतलब हमने देख लिया, फिनांस का मतलब आसान भाषा में पैसा, मनी, रोकड़ा। यस और नो? तो बस उसी का मैनेजमेंट करना है। अब पैसों का मैनेजमेंट करना है मतलब क्या, पैसा कहां कहां से लेके आएंगे और जहां जहां से पैसा लेके आएंगे उन सभी को हम लोग क्या बोलते हैं प्यार से, sources of capital, sources of funds. धंधे में पैसा लेकर के आने के बहुत सारे रास्ते हैं। देखो हमने लास्ट लेक्चर में कुछ देखा था, कहां कहां से लाया था बेटा पैसा बताओ तो। देखो पापा से ले लिए थे कुछ पैसे, कुछ बैंक से लिए थे, भाई से भी ले सकते हैं, बहन से भी ले सकते हैं, हजारों रास्ते। जहां कहीं से भी आप फंड्स रेस करोगे उसकी कुछ ना कुछ क्या लगने वाली है आपको, कॉस्ट, बरोबर है। उसी को हम लोग बोलते हैं cost of capital funds. Free में इस दुनिया में कुछ नहीं मिलता है अगर आप धंधा कर रहे हो तो। हर कैपिटल फंड्स की या हर सोर्सेस ऑफ फंड्स की क्या है, कुछ ना कुछ कॉस्ट। यस और नो? इक्विटी शेयर कैपिटल है तो उसकी कॉस्ट क्या है, इक्विटी डिविडेंड। प्रेफरेंस शेयर से पैसा रेस किया तो उसकी कॉस्ट क्या है, प्रेफरेंस डिविडेंड। यस और नो? बैंक से लोन लिया तो उसकी कॉस्ट क्या है, इंटरेस्ट। यस और नो? खुद का पैसा है तो वहां पे कॉस्ट क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। यस और नो? और वो पैसा कहां कहां यूज करना है, ऑपरेशंस के लिए या बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए या कहीं इन्वेस्ट करने के लिए या पेमेंट्स या रिपेमेंट्स के लिए।
तो आप लोग पैसा लेकर के आओगे ताकि कॉस्ट कम से कम रहे और उसे आप ऐसी जगह यूज करोगे ताकि रिटर्न्स ज्यादा से ज्यादा रहे। तो यहां पे आपका ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? मिनिमम कॉस्ट। यहां पे आपका ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? मैक्सिमम रिटर्न। ये हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। सिंपल है। एक सेकंड, रिकॉर्डिंग ऑन किया ना मैंने, क्या कर रहे हो बच्चों? हाँ चलो यार बेटा, फाइनेंशियल एंड स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का दूसरा लेक्चर है, CS Executive. आ जाओ। तो लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बता दिया था कि सोर्सेस ऑफ फंड्स और यूटिलाइजेशन ऑफ फंड्स की हमने कुछ बातें की थी। सोर्सेस ऑफ फंड्स में इतने सारे सोर्सेस है, कोई भी सोर्स से आप फंड्स रेस करो उसकी कुछ ना कुछ कॉस्ट लगेगी और हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा कि कॉस्ट कम से कम लगना चाहिए और उन फंड्स को आप कहीं भी यूज करो, हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा कि रिटर्न ज्यादा से ज्यादा मिलने चाहिए। यही हमारे फाइनेंशियल मैनेजमेंट के टू फोल्ड ऑब्जेक्टिव है। ये बात समझ में आई सभी को? उसके बाद so you have to decide from which source you should raise the fund and for which purpose you should utilize the fund. इसी का स्टडी मतलब क्या है? Study of about two, about two sources of fund, utilization of fund, sources of fund, utilization of fund. Study of about two is called as financial management. देखो फाइनेंशियल मैनेजमेंट की 50 ऑथर ने 50 डेफिनेशंस दिया है, सब सही है, सभी का एक ही सार है। पैसा कहाँ से रेस करना चाहिए और कहाँ यूज करना चाहिए ताकि हमारी कॉस्ट कम से कम और रिटर्न ज्यादा से ज्यादा रहे। अब ये कॉस्ट और return, cost return, cost return कम से कम 1000 बार पूरे सब्जेक्ट में आने वाला है। जहां भी कॉस्ट की बात आएगी आपका ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? कॉस्ट कम से कम लगना चाहिए। जहां भी रिटर्न्स की बात आएगी, एक से ज्यादा अल्टरनेटिव है तो आपका ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? रिटर्न्स ज्यादा से ज्यादा मिलने चाहिए। आ जाओ। उसके बाद हमने यहां से स्टार्ट किया था सबसे पहले नंबर वाला पॉइंट। ये सारी चीजें आपके नोट्स में भी है, साथों साथ जो पीपीटी से पढ़ा रहा हूँ वो पीपीटी भी आपको दे दूंगा। अब पीपीटी के अंदर में थोड़ी बहुत चीजें खुल करके बताई हुई है, मतलब क्योंकि आपको एक्सप्लेन करना रहता है ना, तो डोंट वरी, पीपीटी भी आपको मिल जाएगी, नोट्स तो आपके पास में रहेगी रहेगी। फाइनेंशियल मैनेजमेंट का मतलब क्या है? So it is the study of procuring, यानी क्या, इकट्ठा करना है ना, पैसा रेस करना। और आगे क्या बोला है? Effective utilization of financial resources so that आप लोगों के रिटर्न्स ज्यादा से ज्यादा रहे, ताकि आपके फर्म की वैल्यू इंक्रीज हो जाए। और फर्म की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो अल्टीमेटली ओनर की भी वैल्यू बढ़ेगी क्या? यस और नो? यहाँ पे ओनर की वैल्यू का कहना है शेयर होल्डर्स वेल्थ। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन अपना फिनांस अच्छे तरीके से मैनेज करती है, मतलब लो कॉस्ट में फंड रेज करके ऐसी जगह यूज करिए जहां से हाई रिटर्न है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उस ऑर्गेनाइजेशन का जो भी, अगर कंपनी है तो शेयर्स की वैल्यू बढ़ेगी, अगर सोल प्रोप्राइटर या पार्टनरशिप फर्म है तो ओनर्स की वैल्यू बढ़ेगी, यस और नो। तो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव वही है कि हम लोग ऐसी जगह से पैसा रेस करेंगे जहां पे कॉस्ट कम है, ऐसी जगह यूज करेंगे। इफेक्टिव यूटिलाइजेशन मतलब हमारे पास रिटर्न ज्यादा आने चाहिए, उस चक्कर में फर्म की वैल्यू बढ़ेगी और अल्टीमेटली किसकी वैल्यू बढ़ेगी, ओनर की। तो देखो आपके जीवन में दो ऑब्जेक्टिव है, प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना और शेयर होल्डर्स का वेल्थ मैक्सिमाइज करना। इसमें अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, शेयर होल्डर्स का वेल्थ मैक्सिमाइज करना, परम धाम, आखिरी धाम, यस और नो। तो हर कोई इसके लिए काम करना चाहिए। जो ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए काम करती है ना, उन्हें काफी नैरो माइंडेड ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है fm की लैंग्वेज में। मतलब वो लोग सिर्फ प्रॉफिट के बारे में सोच रहे हैं, शेयर होल्डर्स की वेल्थ मैक्सिमाइज करने के बारे में वो बिल्कुल नहीं सोच रहे। तो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है, शेयर होल्डर्स की वेल्थ मैक्सिमाइज होना चाहिए, क्योंकि हम लोग फाइनेंशियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट के अंदर में कंपनी का फाइनेंशियल मैनेजमेंट करने वाले हैं, किसी एनपीओ का नहीं। नो डाउट इसके काफी सारे रूल्स फॉर्मूलाज आप एनपीओ बोलो या पार्टनरशिप फर्म बोलो या सोल प्रोप्राइटरी बोलो, उनके लिए भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन हमारे सिलेबस में किसका फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, रिलेटेड टू कॉर्पोरेट्स। ये बात समझ में आई सभी को? बट आप इसे आपके रोजमर्रा की जिंदगी में भी यूज कर सकते हो। क्लियर? चलो आगे। उसके बाद मीनिंग ऑफ फाइनेंस हमने ऑलरेडी देख लिया था। बिजनेस की कोई भी एक्टिविटी ले लो, बगैर फाइनेंस के होने वाली क्या नहीं। इसीलिए फाइनेंस को life blood of the business बोलते हैं। मैंने मेरे ख्याल से लास्ट लेक्चर में बताया था, इसके ऊपर एक बार fill in the blanks type ऐसा क्वेश्चन आ गया था, चार ऑप्शन दे दिए थे कि फाइनेंस ये क्या है, तो life blood of the business, नहीं तो अदरवाइज ये सेंटेंस में देने वाला नहीं था नोट्स में। आगे finance is required for all type और any type of business activity, इसीलिए हम लोग इसको लाइफ ब्लड बोलते हैं। और एक भाई साहब ने तो इतना भी बोल दिया कि financial decision making harmonising the individual motives और फर्म का मोटो। तो हमारी कुछ इच्छाएं, आकांक्षाएं और फर्म का अल्टीमेट गोल, बस इन दोनों के बीच में एक हार्मोनी रहनी चाहिए, एक गोल्डन सेंटर मेंटेन करना है। और वो कैसे पॉसिबल है? अगर आप आपका फिनांस अच्छे से मैनेज करते हो तो ही ये पॉसिबल है। यस और नो? तो हर कोई ऑथर ने अपनी अपनी डेफिनेशन दे करके रखा है, डेफिनेशन लर्न करने की जरूरत नहीं है। जहां जो चीज लर्न करना है मैं आपको बता दूंगा, फॉर्मूलाज लर्न करना पड़ेगा इसमें, राइट। और आज से आपका फॉर्मूला लर्न करने का और लिखने का सेपरेट फॉर्मूला बुक बनाने का प्रोसीजर स्टार्ट हो जाएगा। क्या करना है मैं बता दूं कैसे करना है, तो आ जाओ। बिजनेस फाइनेंस क्या है बेटा? Basically business finance is that business activities concern with the acquisition and conservation. पैसा लेकर के आना और उसे क्या करना, कंजर्व करके रखना। कब तक? जब तक उसका यूज नहीं है।
आप लोग भी आपके घर पे हफ्ते भर की सब्जी किराना लेकर के आ जाओ तो एक साथ एक ही दिन यूज कर लेते हो क्या? नो, जब तक यूज नहीं होता तब तक आप उसे कंजर्व करके रखते हो। कहां पे? फ्रिज में, अलमारी में। ग्रोसरी है तो अलमारी में रख दिया, सब्जी है तो फ्रिज में रख दिया, और जैसे जैसे यूज होता वैसे वैसे आप वहां से निकाल निकाल करके उसको यूज करते हो। यस और नो? तो बस वैसे ही हम लोग फंड्स रेस करेंगे। अब बैंक को ऐसा तो नहीं बोल सकते ना कि मुझे दो करोड़ की जरूरत है लेकिन आज दस लाख का काम है तो आज दस लाख दे, कल पांच लाख देना। नो, बैंक बोलेगी प्रोजेक्ट के लिए दो करोड़ की जरूरत है, चलो दो करोड़ का लोन इसको दे दो, एक साथ आपके पास दो करोड़ आ गए। अब आप उसमें से कैसे यूज करते हो वो आपकी चॉइस, बरोबर है। बट जब तक यूज नहीं होगा तब तक आपने उसे क्या करना है, कंजर्व करके रखना है। तो बस वही तो बिजनेस फाइनेंस है, पैसा रेस करना, कंजर्व करके रखना और समय आने पर सही जगह इफेक्टिव वे में, इफिशिएंट वे में उसे यूटिलाइज करना, ताकि आपका रिटर्न ज्यादा से ज्यादा रहे। ये सर सारी बेसिक चीजें चल रही है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के दो अप्रोच थे, एक ट्रेडिशनल और दूसरा मॉडर्न। हम लोगों को कौन सा अप्रोच फॉलो करना है? Modern approach. ट्रेडिशनल अप्रोच बहुत ही नैरो था, छोटी सोच थी, बस उनका कहना था कि बस फंड्स रेस कर लो, हो गया फाइनेंशियल मैनेजमेंट। उसको यूज कहां करना है, कैसे यूज करना है, इसके बारे में कोई आइडिया उन्होंने नहीं दिया था। बट मॉडर्न अप्रोच क्या कहता है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट में सिर्फ फंड्स रेस करना नहीं आता है, उसके साथ साथ आप उसका एफिशिएंट एलोकेशन भी देखोगे। मतलब फंड्स रेस करना भी और उसे सही जगह यूज करना, ये दोनों भी चीजें कहां पे आती है? फाइनेंशियल मैनेजमेंट में। फंड्स रेस करना और उसका एफिशिएंट यूटिलाइजेशन, दोनों भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पार्ट है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, ऐसा कौन बोल रहा है? मॉडर्न अप्रोच। तो एग्जाम में एमसीक्यू आएगा, ट्रेडिशनल अप्रोच का क्या कहना था? Raising of funds, utilization of funds, both A and B. बोलो, just raising of funds. Modern approach है तो third option, both A and B, simple, पक्का। अच्छा, फंड्स हम लोग रेज करेंगे तब कॉस्ट, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा? कॉस्ट कम से कम होना चाहिए, मिनिमम, यस और नो। और जब हम लोग फंड यूटिलाइज करेंगे तो हमारा रिटर्न कैसा होना चाहिए? मैक्सिमम। रिटर्न ज्यादा से ज्यादा होने चाहिए, कॉस्ट कम से कम होनी चाहिए। बस बच्चे इतना ही बोलते हैं कि रिटर्न ज्यादा कॉस्ट कम। पूरा बोलो, कॉस्ट कम कब? जब हम लोग फंड्स रेस करेंगे तो हमारी कॉस्ट कम से कम होना चाहिए। रिटर्न ज्यादा कब? जब हम लोग फंड्स यूज करेंगे तो उससे जो रिटर्न्स मिलेंगे वो रिटर्न्स ज्यादा से ज्यादा होने चाहिए। सर इसके एग्जाम्पल, इसके ऊपर एग्जाम्पल नहीं, चैप्टर के चैप्टर है आगे पूरे।
यस और नो? इसी के ऊपर आपका आगे का पूरा सिलेबस है, तो डोंट वरी, हजारों एग्जांपल्स आपके सामने आने वाले हैं। बस अभी इतना ध्यान रखना है, आपके सामने चार बैंक है, दो तीन लोग हैं, कुछ इन्वेस्टर्स है, सब लोग आपको पैसा देना चाहते हैं, तो आप किससे लोगे? तो वहां पे आपने सोचना है हम लोग ऐसे सोर्स से फंड रेज करेंगे जहां पे मेरी ओनरशिप भी डाइल्यूट नहीं होनी चाहिए, जहां पे मेरी कॉस्ट भी कम लगनी चाहिए, जहां पे रिपेमेंट के लिए पीरियड भी ज्यादा मिलना चाहिए, जहां पे बाकी फीस, प्रोसेसिंग चार्जेस या मैनेजमेंट के अंदर में उनका इंटरफेरेंस भी कम होना चाहिए। यस और नो? तो वहां से हम लोग फंड्स रेज करेंगे। कहां यूज करेंगे? जहां पे रिटर्न ज्यादा हो। अब सबसे बड़ा सवाल, रिटर्न ज्यादा मतलब क्या? सोच समझ के बताना है सभी ने। रिटर्न ज्यादा मतलब क्या? छह परसेंट रिटर्न ज्यादा है? अच्छा, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट ज्यादा है, पंद्रह परसेंट ज्यादा है, लेकिन आपने जिससे फंड्स रेस किए थे उन्होंने सिक्सटीन परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट आपको लगाया था। अब बोलो ज्यादा है पंद्रह? नो, ज्यादा कम ये कंपेरेटिव टर्म है। जब भी मैं बोलूं रिटर्न ज्यादा होना चाहिए तो आपने मुझसे क्या सवाल पूछना चाहिए? सर ज्यादा मतलब कितना? तो मैं जवाब क्या दूंगा? आपने जिस सोर्सेस से फंड रेस किए उसको कॉस्ट दे, दी होगी ना कुछ, या देने वाले हो, तो वो जो कॉस्ट है उससे ज्यादा आपके रिटर्न होने चाहिए। नहीं तो पता चला आपने सिक्सटीन परसेंट पर एनम के हिसाब से पैसा उधार लिया, कितना ब्याज देने वाले हो आप? सोलह परसेंट, और वो पैसा जिस धंधे में लगाए वहां से कितना कमा रहे हो? पंद्रह परसेंट, और खुश हो रहे कि वाह यार मैं तो पंद्रह परसेंट कमा लिया। लॉस है, क्योंकि जो भी सोर्सेस ऑफ फंड है वहां पे आप कितना पे करने वाले हो? सिक्सटीन परसेंट पर एनम, और यहां से आप कमा कितना रहे हो? फिफ्टीन परसेंट, तो लॉस ही है ना। तो ज्यादा कम ये कंपेरेटिव टर्म है, तो हम लोगों को यहां पे कंपेयर करके क्या लेना है? डिसीजंस लेना है, बस वही तो है फाइनेंशियल डिसीजन, और क्या है। सिंपल है, चीजें समझ में आ रही है। अब आपको यहाँ पे करना क्या है मालूम है क्या? क्वेश्चन में ना कॉस्ट दी रहेगी ना रिटर्न्स के परसेंटेज दिए रहेंगे, वो आपको निकालना होगा। उसके लिए टॉपिक है cost of capital, capital structure, returns calculate करने के लिए टॉपिक है पोर्टफोलियो एनालिसिस, पोर्टफोलियो से कितना रिटर्न मिलता है, यस और नो, ये सारी चीजें आपको कैलकुलेट करना है। इन सारी चीजों के लिए आपको छोटे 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 टॉपिक दिए, बरोबर। चलो आगे, थोड़ा बहुत सब्जेक्ट का आइडिया आ रहा है कि इसमें क्या पढ़ना है। एक बार अगर ये समझ में आ गया, और एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है इस सब्जेक्ट का जिसके लिए स्पेसिफिक टॉपिक मॉड्यूल में नहीं है, बट वो कॉन्सेप्ट हर टॉपिक के हर चप्पे चप्पे पे आपको मिलने वाला है। उस कॉन्सेप्ट का नाम है टाइम वैल्यू ऑफ मनी।
TVOM, time value of money, वो कॉन्सेप्ट आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे अकाउंट में डेबिट क्रेडिट है ना, वैसे fm में ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी है। अगर ये टाइम वैल्यू ऑफ मनी किसी को नहीं समझा तो आगे के कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आएंगे। आज वो मैं स्टार्ट कर दूंगा। ऐसा समझो वो बेसिक्स ऑफ fm है। जैसे हम लोग अभी बेसिक्स ऑफ अकाउंट्स देख रहे हैं ना, तो वैसे वो क्या है, बेसिक्स ऑफ fm, बरोबर। चलो आगे, पक्का बोल बेटा, कौन सा कौन सा प्री मनी और पोस्ट मनी हम लोग सोर्सेस ऑफ कैपिटल के अंदर में देखेंगे। बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है, अभी देखने की जरूरत नहीं। हाँ, आप लोग आपके मन में जो भी डाउट आ रहे हैं बिल्कुल पूछो। अगर मैंने कोई ऐसा डाउट है जो बताए कि हम लोग आगे देखने वाले हैं, तो सिर्फ आप लिख करके रख लेना, ये आपकी जिम्मेदारी है। नहीं तो क्या होगा मालूम है क्या कि बच्चों को बेसिक्स ऑफ fm ही नहीं मालूम, और आपने जो कॉन्सेप्ट पूछे वो अगर मैं एक्सप्लेन करना शुरू कर दूंगा तो जो बच्चा रिकॉर्डेड देख रहा है वो भी बोलेगा अरे यार सर ये तो मुझे पता ही नहीं क्या चल रहा है। तो उसे क्या पता कि क्लास में एक बच्चे ने ऑलरेडी थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, तो मैं थोड़ा सा क्लास के हिसाब से चलूंगा, है ना। सोर्सेस ऑफ कैपिटल के अंदर में आएगा, डोंट वरी। मनी रेजिंग का जो भी आपने कॉन्सेप्ट पूछा है, है रियल लाइफ में भी यूज होता है, प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है, अच्छा कॉन्सेप्ट, सिर्फ लिख करके रख लेना, है? चलो आगे, पक्का। तो एकदम आसान भाषा में यहाँ पे हम लोग मॉडर्न अप्रोच फॉलो करने वाले। ये फाइनेंशियल डिसीजन का ही पार्ट है बेटा। फंड्स रेस करना है किसका पार्ट है, फाइनेंशियल डिसीजन का। अगेन एग्जाम में एक थ्योरी क्वेश्चन पूछा हुआ है, चार ऑप्शन दे दिए। ये सारे एग्जाम के क्वेश्चन है, जितने भी चीजें मैं बताता हूँ ना कि यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है तो समझ जाना कि वो थ्योरी क्वेश्चंस वहां पे है ना। जितने भी आपके पास एग्जाम क्वेश्चंस है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कॉन्सेप्ट आया हुआ है, सारी चीजें कवर करके रखी है, नोट्स में भी है और पीपीटी में भी है। अब सर फाइनेंस डिसीजन मतलब क्या? आपके इस सब्जेक्ट में सब लोग ध्यान से सुनना, तीन टाइप के डिसीजन रहेंगे। कितने? तीन टाइप के। एक है फाइनेंस डिसीजन, एक है इन्वेस्टमेंट डिसीजन और तीसरा है डिविडेंड डिसीजन। फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट और डिविडेंड। फाइनेंस डिसीजन का मतलब होता है, आपको पता है ऑलरेडी, हाँ तो मैं बता रहा हूं, सुनना, पैसा कहां से रेस करना। अरे तो वही पढ़ रहे हैं हम लोग पिछले लेक्चर में भी, हाँ वही उसका मतलब है। फाइनेंस डिसीजन मतलब आप फंड्स कहां से रेस करोगे, और जहां से भी रेस करोगे आपके बैक ऑफ द माइंड में क्या होना चाहिए, आपकी कॉस्ट कम से कम होनी चाहिए, ऐसी जगह से रेस करना है। फाइनेंस डिसीजन डिटेल में बताऊंगा आज इसके बारे में। दूसरा कौन सा है?
Investment decision. Investment decision ये मतलब क्या है इसका? जो भी आपने फंड्स रेस किए हैं ना फाइनेंस डिसीजन में, वो फंड्स आप कहां पे इन्वेस्ट करने वाले हो, तो ये किसका पार्ट है? Efficient allocation of the funds का। इन्वेस्टमेंट मतलब आप फंड्स कहीं ना कहीं लगा रहे हो, मतलब आप अलोकेट कर रहे हो, मतलब आप इन्वेस्ट कर रहे हो, और वहां पे आपके बैक ऑफ द माइंड में क्या होना चाहिए ऑब्जेक्टिव? For maximum return. ये जहां कहीं भी, भी हिंदी इंग्लिश वगैरह में कुछ ब्रैकेट ब्रैकेट में अलग से लिखा हुआ है ना, वो उसका क्रक्स रहेगा, उसके ऊपर एग्जाम में एमसीक्यू आते हैं। मॉड्यूल में सीधे मुंह वो देते नहीं ऐसा कि ये इसका पार्ट है, यहाँ पे ये ऑब्जेक्टिव रहना चाहिए, बट हमने यहाँ पे नोट्स में लिख दिया। मतलब आपको पूरा एक पैराग्राफ पढ़ने के बाद बीच में कहीं तो भी दिखेगा कि रिटर्न ज्यादा होना चाहिए, बट बच्चा उसकी तरफ इतना ध्यान नहीं देता ना, इतने बड़े पैराग्राफ में एक ये वर्ड काम का है, उसके ऊपर इंस्टीट्यूट एग्जाम में क्वेश्चन पूछती है। तो जो भी ऐसी काम की चीजें है वो अलग से लिख करके रखी है। तो आपको अगर और कोई दूसरी लैंग्वेज में कुछ दिखता है तो समझ जाना कि वो क्रक्स है उस चीज, है ना? तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट डिसीजन मतलब बेसिकली क्या, जो भी आपने फंड्स रेस किया आप कहां पे इन्वेस्ट करने वाले हो। और तीसरा एक है डिविडेंड डिसीजन, ये भी एलोकेशन का ही पार्ट है। हाँ, मतलब सर यहां पे भी आप पैसा यूज कर रहे हो, यहां पे भी यूज कर रहे हो, यहां पे आप इन्वेस्ट कर रहे हो और यहां पे आप क्या कर रहे हो, बांट रहे हैं। यहां पे क्या कर रहे हैं, बांट रहे हैं। डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन, कंपनी को प्रॉफिट होता है, वो प्रॉफिट मालिक लोगों का है, मालिक शेयर होल्डर है, तो वो प्रॉफिट कंपनी किसको देगी, शेयर होल्डर्स को। वो प्रॉफिट कंपनी किसको देगी, शेयर होल्डर्स को। और शेयर होल्डर्स को जो प्रॉफिट हम लोग बांटते हैं उसे टेक्निकली हम लोग क्या कहते हैं, dividend. So dividend is nothing but a distribution of the profit by the company to its shareholders, right? ये बात समझ में आई सभी को? सो कंपनी प्रॉफिट बांट रही है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, मतलब फंड्स दे रही है ना उनको। तो देखो यहाँ पे भी फंड्स दे रहे हैं, एलोकेशन ऑफ फंड, यहाँ पे भी फंड्स दे रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एलोकेशन ऑफ फंड, लेकिन यहाँ पे फंड्स रेस कर रहे हैं। तो फाइनेंस डिसीजन में हम लोग क्या डिसीजन लेंगे, फंड्स कहां से रेस करना है। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या, देखो तो ये हमने जो देखा था, तो ये आ जाएगा आपका फाइनेंस डिसीजन का किस्सा। और ये यूटिलाइजेशन मतलब क्या है बेटा, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट डिसीजन और वेरी गुड। कितने डिसीजन है टोटल? एक, दो और तीन। ये बात समझ में आई सभी को? पक्का? चलो आगे थोड़ा सा, डन। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अब ये तीनों डिसीजन थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं, वन बाय वन, है ना। बस इतनी थ्योरी, उसके बाद में तुरंत हम लोग क्या स्टार्ट करने वाले हैं, टाइम वैल्यू ऑफ मनी। और ये थ्योरी बस fm के साथ दोस्ती थोड़ी सी आपकी करवाने के लिए इनिशियली हम लोग देख रहे हैं। सबसे पहले है बेटा इन्वेस्टमेंट डिसीजन। सबसे पहला वाला कौन सा है? Investment decision. So careful selection of the viable and profitable investment proposal. Finance decision के अंदर में procurement of the funds, keep in view the cost of funds. देखो लिखा था क्या ऊपर में, ताकि हमारी कॉस्ट कम से कम रहे। जब भी हम लोग फंड्स प्रोक्योर करेंगे तो हमारे बैक ऑफ द माइंड में ये होना चाहिए कि हमारी कॉस्ट कम से कम होनी चाहिए। उसके बाद dividend decision basically relating to the distribution of the earning. Earning बोल दो या फिर प्रॉफिट बोल दो, जो कहना है आप कह सकते हो। तो कंपनी अपनी अर्निंग या प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करती है ना, तो बस कितना डिस्ट्रीब्यूट करना, कितना रोकना, कितना बांटना, कि डिविडेंड देना कि नहीं देना, कितना परसेंट देना, ये सारी चीजें कहां पे डिसाइड होगी? डिविडेंड डिसीजन में। इसके लिए एक सेपरेट टॉपिक है, इसके लिए सेपरेट टॉपिक है, इसके लिए सेपरेट टॉपिक है डिविडेंड पॉलिसी, इसके लिए एक सेपरेट टॉपिक है cost of capital, capital structure. Yes और नो? ये हर एक डिसीजन के लिए सेपरेट सेपरेट टॉपिक है आपके सिलेबस में। डन? थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। इन्वेस्टमेंट डिसीजन के अंदर में most important decision for the value creation, ऐसा क्यों बोला है? फिर एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ। तीनों डिसीजन में अगर आपसे एग्जाम में ऐसा सवाल पूछा जाए कि वैल्यू क्रिएशन के लिए which of the following is most important decision, investment, finance, dividend, none of the above, तो correct answer is investment decision. क्यों रे बाबा ऐसा क्यों बोला? वैल्यू क्रिएशन के लिए इन्वेस्टमेंट डिसीजन ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि फंड्स आपने रेस कर लिए और फंड ऐसे आइडल पड़े आपके पास में, आलसी पड़ा है पैसा, कोई वैल्यू क्रिएट होगी क्या? जब तक आप उस पैसे को कहीं इन्वेस्ट नहीं करते हो तब तक वैल्यू क्रिएट होगी क्या? अच्छा, डिविडेंड डिसीजन को भी वैल्यू क्रिएशन वाला डिसीजन नहीं बोलेंगे, क्योंकि डिविडेंड बांटने से कोई वैल्यू क्रिएट नहीं होती है, पैसा रेस करने से कोई वैल्यू क्रिएट नहीं होती है। जब तक आप उस पैसे को सही जगह इन्वेस्ट नहीं करते तब तक आपको रिटर्न्स मिलेंगे क्या? और जब तक रिटर्न्स नहीं मिलेगा तब तक वैल्यू क्रिएट होगा क्या?
इसीलिए इन तीनों डिसीजन में इन्वेस्टमेंट डिसीजन को ही ऐसा बोला जाता है कि वैल्यू क्रिएशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कुछ बात समझ में आई? आपको अगर मैंने सौ करोड़ रुपए दे दिए, ये तीनों बच्चे हैं, इनके पास सौ सौ करोड़ रुपए मैंने दे दिए, इसने सौ करोड़ अलमारी में बंद करके रख दिए, इसने सौ करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी खरीद ली, इसने सौ करोड़ का मस्त पोर्टफोलियो बनाया, इसको ज्यादा रिटर्न मिलेगा, इसने वैल्यू क्रिएट किया, इसने अलमारी में रख दिए तो कोई वैल्यू क्रिएट नहीं हुआ, उल्टा सौ करोड़ का एक साल बाद उसकी वैल्यू कितनी हो गई? छियानवे करोड़। सर कैसे कम हो गई? नोटें तो उतनी ही है, नोटें भले ही उतनी है, लेकिन मुझे एक बात बताओ, एक साल पहले जो चीज सौ रुपए में मिलती थी आज सेम चीज एक सौ चार रुपए में मिल रही है, यानी पैसे की वैल्यू चार परसेंट से कम हो गई। तो इसके सौ के चार परसेंट कम कर दिए तो वैल्यू कितनी हो गई? छियानवे करोड़। कुछ बात समझ में आ रही क्या? आज जो चीज सौ रुपए में मिलती है, एक साल बाद सेम चीज सौ में मिलेगी क्या? नो। एक साल बाद वही चीज सौ से ज्यादा में मिलेगी। यस और नो? तो आपने अगर सौ रुपए का कुछ नहीं किया, कहीं इन्वेस्ट नहीं किया, वैसे ही पड़े पड़े रख लिया, तो आपने सोचा मेरे पास आज सौ रुपए, मैं सौ रुपए का ये जाके पेन खरीदने वाला हूं, बट आपने डिसीजन लिया ही नहीं, सौ रुपए ऐसे ही रहने दिए। एक साल बाद आप पेन लेने गए, उसने बोला भैया ये पेन हंड्रेड एंड फोर रुपीज का है और आपके पास कितने हैं? सिर्फ सौ। सर ये पेन की वैल्यू बढ़ गई, या मैं ऐसा बोल सकता हूं आपके सौ रुपए की वैल्यू कम हो गई। यस और नो? अब वो चीज सौ में आएगी क्या जो चीज पहले सौ में आती थी? इसीलिए पैसे को कभी भी आलसी नहीं रखना चाहिए, पैसे से काम करवाते रहो। बट काम करवाना मतलब इन्वेस्ट कर, तभी वैल्यू क्रिएट होगी, नहीं तो वैल्यू कम होती जाएगी। समझ में आया सभी को? सो आ जाओ। सो एग्जाम में पूछा हुआ question, one of the most important decision for value creation is investment decision. ये बात समझ में आई सभी को? थोड़ा सा और आगे बढ़ते, इट इन्वॉल्व्स अनसर्टेनिटी। रिस्की है क्या है? जरूरी है क्या आपने जहां पैसा इन्वेस्ट किया वहां से पैसा बढ़ेगा ही? हो सकता है लॉस हो गया। आपने पोर्टफोलियो बनाया, अच्छी जगह पैसा इन्वेस्ट करके रखा है, बट उसमें से कुछ शेयर्स लॉस में चले गए, तो रिस्की है कि नहीं? यस और नो? बस इसीलिए सिंपल सा इतना ही बोल दिया कि इससे वैल्यू भी क्रिएट होती है, बट साथों साथ ये on the other side risky भी है। उस मामले में तो ये फायदे में रही, एटलीस्ट सौ करोड़ रुपए अलमारी में तो रखे हुए थे। यस और नो? बट यहाँ रिस्क जीरो है, बट वैल्यू कंफर्म कम होने वाली है। इन्वेस्टमेंट में शायद बढ़ भी सकती है, कम भी हो सकती है। इसी को तो हम लोग रिस्क बोलते हैं। रिस्क है क्या? रिस्क क्या है? जो आपने सोचा था वैसा नहीं हो सकता है, या हो भी सकता है, या पता नहीं क्या होने वाला है, ये तो रिस्क है। रिस्क मतलब फ्लक्चुएशन। आपने सोचा था पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, बारह परसेंट का ही रिटर्न मिला, ये है रिस्क। कुछ बात समझ में आई? किसी शेयर्स की वैल्यू अगर ज्यादा फ्लक्चुएट हो रही है मतलब वो ज्यादा रिस्की है, यस और नो। बट ये रिस्क की, ये जो रिस्क है कहां पे आती है? तीनों में से जनरली कौन से डिसीजन में सबसे ज्यादा देखी जाती है? इन्वेस्टमेंट डिसीजन में। सब लोग साथ में है ना? उसके बाद इसका एक एग्जांपल दे दिया हमने, जो दिया वो अलग है। यहाँ पे क्या बोल दिया, नया शोरूम ओपन कर रहे हैं तो कोई तो असेट हमने बाय कर लिया, बेसिकली क्या है बेटा आपके लिए वो इन्वेस्टमेंट डिसीजन है। उसके बाद आगे और देख लो कैटेगरीज कौन कौन सी इन्वेस्टमेंट डिसीजन के लिए। सर ये कैटेगरीज मतलब आप या तो इन्वेंट्री में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, अरे दुकानदार अपने शोरूम में माल भर के रखता है वो भी तो इन्वेस्टमेंट ही है। मेरी गोल्ड की शॉप है, मैंने दस केजी का गोल्ड के ऑर्नामेंट्स बनवा करके दुकान में शोकेस में रख दिए, क्या है मेरे लिए? इन्वेस्टमेंट। कहां पे इन्वेस्टमेंट किया? इन्वेंट्री में। स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट मतलब क्या है बेटा? स्ट्रेटेजिक डिसीजन यानी क्या? बड़े बड़े डिसीजन जिसके वाइडर इंपैक्ट होते हैं, उन्हीं डिसीजन को हम लोग क्या बोलते हैं? Strategic decision. जियो ने डिसीजन लिया था आज के कुछ साल पहले, करीब करीब छह सात साल पहले, कि मैं सभी को फ्री में कॉलिंग, फ्री में वाईफाई, सॉरी फ्री में इंटरनेट देने वाला हूं। इतना बड़ा डिसीजन था, भारत के करोड़ों लोगों को वो फ्री में कॉलिंग, इंटरनेट देने की बात कर रहा था। ये जो डिसीजन ऐसी एक रात में ले लिया होगा क्या? नो। इसके इंपैक्ट, इसके ramifications, wider ramifications, wider impact है, तो ये है स्ट्रेटेजिक डिसीजन। फिर जियो ने कोई दिन सोचा कि आज पचास रुपए का रिचार्ज मैं फोर्टी नाइन या फोर्टी एट रुपीज में दूंगा, ये स्ट्रेटेजिक डिसीजन नहीं है, ये छोटे मोटे डिसीजन है। तो यहां पे हम लोग किसकी बात कर रहे हैं? Strategic decision. सर उसका इन्वेस्टमेंट से क्या संबंध? अरे बाबा, जब भी आप कोई स्ट्रेटेजिक डिसीजन लेते हो तो आपको उसके लिए पैसा लगाना पड़ता है ना। अब जियो ने सोचा कि पूरे भारत को फ्री में इंटरनेट देगा, तो उसके लिए अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट लगी होगी कि नहीं? क्योंकि अंबानी आपको फ्री में इंटरनेट दे रहा है, बट उसको थोड़ी मिल रहा है। समझ में आई क्या बात? तो इसीलिए इन्वेस्टमेंट की कैटेगरीज दी है, इन्वेंट्री, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट। मैं कोई नया शोरूम खोलना चाहता हूं, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट। नई ब्रांच खोलना चाहता हूं, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट। आने वाले एक साल तक लॉस में धंधा करूंगा लेकिन कस्टमर को अच्छा माल कम से कम रेट में दूंगा, स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट। यस और नो? उसके बाद investment in modernisation, investment in new business. Reliance सबसे पहले क्या था, कहां था? कपड़ों में था, ऑयल में आया, फूड में आ गया, इलेक्ट्रिक में आ गया ना, इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स, ये रिलायंस के क्या होते हैं, रिलायंस डिजिटल। फिर ज्वेलरी शॉप में आ गया, साग भाजी भी बेच रहा है रिलायंस फ्रेश। तो नए बिजनेस में आपने पैसा इन्वेस्ट किया, वो भी क्या है आपको लोगों का इन्वेस्टमेंट डिसीजन ही है। देन रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट बेटा ऑलरेडी एक मैनुअल मशीन है, आप उसको रिप्लेस कर रहे हो ऑटोमेटिक मशीन के साथ, रिप्लेसमेंट डिसीजन। ये सभी डिसीजंस के ऊपर आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन है आगे।
उसके बाद लास्ट में एक्सपेंशन, एक ब्रांच थी दो ब्रांच बनाने का सोच रहे, अगेन ये भी इन्वेस्टमेंट डिसीजन का पार्ट है। देन कौन कौन से मैटर्स आप कंसिडर करोगे, कौन कौन सी बातें आपके बैक ऑफ द माइंड में रहेगी जब आप डिसीजन लोगे, कौन कौन सी बातें। एक तो कैपिटल बजटिंग, ये पूरा सेपरेट टॉपिक है, cost of capital separate topic है, मेजरिंग रिस्क सेपरेट टॉपिक है, बाय और लीज ये कैपिटल बजटिंग का पार्ट है, और liquidity management, management of cash and marketable security कल एक पढ़ा था ना हमने, ये सारे सेपरेट टॉपिक है। तो ये सारे सेपरेट टॉपिक में ऐसे एक एक सेंटेंस में यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ये हम लोग उस टॉपिक के अंदर में देखेंगे। ये आपका कहीं पे ऐसा डायरेक्टली आपको एक साथ इतना बड़ा ये पैराग्राफ नहीं दिखेगा, बस मैंने आपको लिस्ट बना करके दी है कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखोगे। इसका मतलब सर ये सारे टॉपिक के अंदर में हम लोगों को इन्वेस्टमेंट रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चन है क्या? हाँ, समझ में आई बात। तो यहाँ पे आपने क्या कर देना, ऐसा एक सर्कल बना करके, जब भी आपके पास में नोट्स आएगी ऐसा एक आप सर्कल करके या फिर एरो बना करके लिख लेना, विल सी और will cover in separate topic. ये capital budgeting one of the biggest topic, one of the biggest topic. ये दो टॉपिक के अंदर में आपका 40% fm खत्म हो गया, यस और नो। तो ये सब हम लोग कहां पे देखेंगे, सेपरेट टॉपिक में। उसके बाद फाइनेंसिंग डिसीजन, फाइनेंसिंग डिसीजन क्या है बेटा? सर जब भी पैसों की बात आती है, कल भी आप पैसों की बात के समय आए थे, आपको आवाज आ जाती है क्या कहीं से? हाँ, नो, लिखना नहीं है। एक बच्चा बोल रहा है सर ये लिखना है क्या? नो, लिखने की जरूरत नहीं है बेटा, सब कुछ पीपीटी में दिया हुआ है। बस बैठो सर, आ जाओ आ जाओ। <laughs> नहीं नहीं, लिखने की जरूरत नहीं बेटा। श्वेता, एसी ऑन तो कर दिया बट रिमोट से ऑन करना पड़ेगा क्या? हो जाएगा ना ऑन डायरेक्टली? चलो यार, अब फिनेंसिंग डिसीजन यानी क्या, अच्छे से ध्यान से सुनना। कितना पैसा रेस करना है, वेट वेट वेट, कहां से रेस करना है वो बात का सवाल है। कितना पैसा रेस करना है, कहां से रेस करना है और कब रेस करना है, बरोबर है। जैसे विपुल सर को एक फ्लैट खरीदना है, फ्लैट उनको खरीदना है आज के 4 साल बाद, वो अभी से फिनेंसिंग डिसीजन लेने वाले हैं क्या? नो, क्योंकि उनको पैसे की जरूरत कब है? 4 साल बाद। तो अभी से वो फिनेंस डिसीजन लेने वाले हैं कुछ कि चलो यार अभी खाली बैठा हूं तो एक काम करता हूँ, एचडीएफसी बैंक में जाके आता हूँ कि साहब मेरे को फ्लैट लेना है, 3 करोड़ का लोन चाहिए वो, तो कब रेस करना है? 4 साल बाद। तो अभी फिनेंस डिसीजन लेकर के मतलब वाली बात नहीं है, इसलिए सारी चीज इंपॉर्टेंट है। कितना पैसा रेस करना है, कौन से सोर्स से रेस करना है और कब रेस करना है, बराबर है क्या?
ये सारी चीजें देखना जरूरी है बिफोर फिनांस डिसीजन। उसके पहले आप लोग उससे रिलेटेड कोई भी एक्टिविटी स्टार्ट नहीं करोगे। तो सबसे पहले आपने ये डिसाइड करना है। Example, equity shares, preference shares, ये सब क्या है रे बेटा? ये सारे हैं आपके सोर्सेस। फटाफट से मुझे बता दो, अब मैं एक एक बच्चे को सवाल पूछ रहा हूं। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, इस सोर्स से मैंने फंड्स रेज किया तो इसकी कॉस्ट क्या है? एक आवाज में सब लोग, प्रेफरेंस डिविडेंड। ये मैं सेकंड टाइम बता रहा हूं, ऑलरेडी मैंने बताया बेटा, राइट है ना। ये मैं बार बार इसकी कॉस्ट के ऊपर जोर क्यों दे रहा हूं मालूम है क्या? क्योंकि एक सेपरेट टॉपिक है जिसका नाम क्या है? कॉस्ट ऑफ कैपिटल। तो वहां पे उस टॉपिक के अंदर में जब मैं आपको बोलूंगा कि प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की हम लोगों को कॉस्ट कैलकुलेट करना है, तो वहां पे किसी बच्चे ने ऐसा नहीं बोलना चाहिए सर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल की कॉस्ट मतलब क्या, वरना वो टॉपिक वहीं पे खत्म हो जाएगा उस बच्चे के लिए। इक्विटी शेयर कैपिटल की कॉस्ट क्या है? Equity dividend. डिबेंचर की कॉस्ट क्या है? इंटरेस्ट। उसके बाद डिविडेंड कौन बोला रे? बैंक से लोन लिया या बॉन्ड इशू किया, उसकी कॉस्ट क्या है? इंटरेस्ट। बट ये सारी कॉस्ट हम लोगों को कैलकुलेट करना है। सर ये कॉस्ट कैलकुलेट करना है तो फाइनेंसिंग डिसीजन के अंदर में हम लोग क्यों देख रहे हैं? अरे बाबा मैं कहां से पैसा रेस करूंगा ये डिसाइड करने के पहले उस सोर्स की कॉस्ट क्या है ये देखूंगा कि नहीं? यस और नो। इसीलिए वाइल रेजिंग द फंड्स और before deciding the sources of finance, आपके बैक ऑफ द माइंड में उस सोर्स की कॉस्ट क्या है वो होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? यस और नो। तो बस इसीलिए हम लोगों को डिसीजन के पहले कहां से आप फंड्स रेज कर रहे हो, उसकी कॉस्ट कितनी है, ये भी आपने कंसीडर करना है। और अलग-अलग सोर्सेस की कॉस्ट दी है, so that borrowing cost will be the minimum. और हम लोग ऐसी जगह से फंड्स रेज करेंगे ताकि हमारा बोरोइंग कॉस्ट कम है। उसके बाद डिविडेंड डिसीजन क्या होता है? डिविडेंड डिसीजन बताओ। अच्छा कौन लेता है? जनरली बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के दिमाग में आता है कि इस साल हम लोग डिविडेंड देंगे, बरोबर है, मैनेजमेंट डिसाइड करती है डिविडेंड देंगे। और वो प्रपोजल वो कहां पे रखते हैं? जनरल मीटिंग में। जनरल मीटिंग में अप्रूव हो जाता है और उसके बाद में फिर क्या करते हैं, सभी को डिविडेंड बांट देते हैं। खैर छोड़ो नहीं, ये तो लॉ वाला पार्ट था, मुझे इससे कोई लेन देन नहीं है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को कौन बोलता होगा ये सारी चीजें? फिनांस मैनेजर डिसाइड करता है या फिर वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को सजेस्ट करता है कि यार कि इस बार हमने इतना पोर्शन ऑफ प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए और इतना पोर्शन हमने रोक लेना चाहिए। तो डिविडेंड डिसीजन के अंदर में बस ये दो बातें देखेंगे। कितनी? दो। कितना बांटना है और कितना रोकना है। बस हर एक कंपनी ये दो ही बात देखेगी before taking the dividend decision.
सर ऐसा कोई स्टैंडर्ड नहीं है क्या कि बस ये इतना ट्वेंटी परसेंट बांट दो, एटी परसेंट रोक लो? नो, स्टैंडर्ड नहीं है। अगर ये कोई स्टैंडर्ड रहता तो आपके टॉपिक में, आपके सब्जेक्ट में एक डिविडेंड पॉलिसी नाम का टॉपिक नहीं होता। हर एक कंपनी का अलग-अलग रहेगा। कुछ ऐसी कंपनी है जो सोचती है कि पैसा मेरे पास अगर सौ करोड़ आ जाए तो मैं और एक्सपांड करके और ज्यादा कमा लूंगी, तो वो कंपनी डिविडेंड कम से कम बांटेगी, क्योंकि वो कंपनी भूखी है पैसों की, उसको और पैसा चाहिए ताकि वो एक्सपांड करे। तो जिसको पैसों की जरूरत है वो डिविडेंड बांट के फंड्स खत्म करने वाला है क्या? नो। तो वो कंपनी डिविडेंड कम से कम बांटेगी या जीरो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा, और जो भी प्रॉफिट वो अर्न करेगी पूरा का पूरा री इन्वेस्ट करते रहेगी, री इन्वेस्ट, री इन्वेस्ट, री इन्वेस्ट। और ऐसी कंपनी जो अभी डाउनफॉल में चल रही है वो बोलेगी उसके पास पैसा है, प्रॉफिट जो कुछ अर्न किया है, नई नई अपॉर्चुनिटीज नहीं है, इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज नहीं है, पैसा कहां लगाए कुछ समझ नहीं आ रहा है, एक काम करो बांट दो। वैसे भी ओनर का ही है ना वो पैसा, शेयर होल्डर्स का ही है कि नहीं, तुम तुम्हारे पास रख के क्या करोगे, बांट दो। एटलीस्ट डिविडेंड दे दोगे तो शेयर होल्डर्स का ट्रस्ट रहेगा कंपनी के ऊपर, क्योंकि तुम तो कुछ कर नहीं रहे उस पैसों से, उससे अच्छा डिस्ट्रीब्यूट कर दो। शेयर होल्डर्स के पास अगर कोई अपॉर्चुनिटी होगी तो वो वहां इन्वेस्ट कर देंगे। देखो, या तो तुम इन्वेस्ट करो और तुम्हारे पास इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी नहीं है तो शेयर होल्डर्स को दे दो, वो इन्वेस्ट करके वो कुछ अर्न कर लेंगे। कुछ बात समझ में आ रही है? अब आपसे एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूं। ये एक कंपनी है और ये उस कंपनी का एक पढ़ा लिखा शेयर होल्डर है। कंपनी ने कितना प्रॉफिट अर्न किया आपको समझाने के लिए? हंड्रेड लाख रुपीस। कंपनी अगर ये पैसा कहीं इन्वेस्ट करती है तो कंपनी का रेट ऑफ रिटर्न है टेन परसेंट। शेयर होल्डर अगर कहीं मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो उनकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या फिर वो कितना अर्न कर सकते हैं? ट्वेल्व परसेंट। बताओ ये कंपनी ने क्या करना चाहिए? सोच समझ के जवाब देना सब लोग। ये कंपनी ने क्या करना चाहिए? कंपनी का प्रॉफिट कितना है? हंड्रेड लाख। ये पैसा कंपनी के पास पड़ा है। अब कंपनी पूछ रही है आपसे, आप सभी से कि इस हंड्रेड लाख को डिविडेंड बोल के बांट दूं या रिटेन्ड अर्निंग बोल के मेरे पास ही रोक के रखो। फिर आप पूछोगे कंपनी से, हे कंपनी तू पैसा रोक के अचार डालेगी? नो, कंपनी ने बोला मैं इन्वेस्ट करूंगी। फिर आपने पूछा तू इन्वेस्ट करेगी तो कितना कमाएगी? कंपनी बोली दस परसेंट। फिर आप शेयर होल्डर से पूछोगे, हे शेयर होल्डर अगर तुम्हें डिविडेंड मिल जाएगा तो तुम उस पैसों का क्या करोगे? शेयर होल्डर्स ने बोला मैं भी इन्वेस्ट करूंगा। आपका रिटर्न क्या है? उसने बोला ट्वेल्व परसेंट। तो यहाँ पे एज अ फाइनेंशियल मैनेजर आप क्या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को सजेस्ट करोगे? बांट दो, जीरो रिटेन करो, पूरा का पूरा हंड्रेड लाख का प्रॉफिट बांट दो।
अब फिर भी अगर कोई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं माना, नहीं नहीं मैं तो नहीं बांटूंगा, तो आप शेयर होल्डर्स की वेल्थ का सत्यानाश कर रहे हो। मतलब आप शेयर होल्डर, आपका जो मेन ऑब्जेक्टिव है ना शेयर होल्डर्स वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, अब जुड़ रही है कड़िया एक एक। आपका ऑब्जेक्टिव था ना शेयर होल्डर्स वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, आप शेयर होल्डर्स को पैसा बांट दो क्योंकि एटलीस्ट वो तो ज्यादा रेट में कमा लेगा इस पे। आपके पास जो अपॉर्चुनिटी है वो कितने रेट की है बताओ तो? टेन परसेंट की। आप अगर इस हंड्रेड लाख के प्रॉफिट को आप खुद के बिजनेस, मतलब कंपनी अपने बिजनेस में रोक करके रखेगी और आगे इन्वेस्ट करेगी तो कितना कमाएगी? टेन परसेंट। उससे अच्छा कंपनी अपने मालिक लोगों को बांट दे तो ज्यादा अच्छा है। Share holders are the real owners of the company, right? तो यहां पे एक अच्छा फाइनेंस मैनेजर क्या बोलेगा कि शेयर होल्डर्स को हंड्रेड परसेंट बांट दो, मतलब रिटेन कितना परसेंट करना है? जीरो परसेंट। यानी इस कंपनी का डिविडेंड पे आउट रेशो कितना परसेंट है? हंड्रेड। इस कंपनी का रिटेन्ड अर्निंग रेशो कितना है? जीरो। अब आपसे एक और सवाल, किसी कंपनी का dividend pay out ratio thirty percent है तो रिटेन्ड अर्निंग रेशो कितना रहेगा? सेवेंटी। किसी ने नाइंटी बांटा तो रोका कितना? टेन। टेन बांटा तो रोका कितना? नाइंटी। समझ में आ गया ना सभी को? पक्की बात, प्रैक्टिकल में सारी चीजें वापस आने वाली है। तो कॉमन सेंस क्या है यहाँ पे, आप कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो, आपके पास प्रॉफिट है, दो रास्ते, या तो उसे बांट दो या तो री इन्वेस्ट कर दो। अगर आप कहीं री इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको कितना परसेंट रिटर्न मिल रहा है, इसे कंपेयर करेंगे शेयर होल्डर्स जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं उस रेट ऑफ रिटर्न से। और शेयर होल्डर्स अगर इस पे ज्यादा अर्न कर सकते हैं तो चुपचाप से शेयर होल्डर्स को बांट दो, आपको कोई अधिकार नहीं है वो प्रॉफिट को अपने पास रखने का। और अगर आप फिर भी ऐसा करते हो तो आप शेयर होल्डर्स की वेल्थ मैक्सिमाइजेशन का जो ऑब्जेक्टिव है उस ऑब्जेक्टिव को हर्ट कर रहे हो। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इसके ऊपर, डोंट वरी, बहुत सारे एमसीक्यू हम लोग सॉल्व करेंगे ऐसे, अभी नहीं लिखा तो भी चलेगा, सिर्फ सुन लो अच्छे से। क्लियर? चलो आगे। सो फाइनेंशियल मैनेजर को डिसाइड करना है what portion of the profit is to be distributed and what portion to be retained. If a company have better investment opportunity, यही तो बात कर रहा था ना थोड़ी देर पहले, कंपनी के पास अगर बेटर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है तो company will pay less dividend and vice versa. मान लो अब इस केस में शेयर होल्डर्स को मिल रहा है बारह परसेंट और कंपनी को मिल रहा है तेरह परसेंट। अब बताओ कंपनी ने क्या करना चाहिए? हंड्रेड परसेंट रिटेन कर लेना चाहिए, कम से कम डिविडेंड देना चाहिए। क्यों? कंपनी शेयर होल्डर्स को बोलेगी हे शेयर होल्डर सुन, तुझे दूंगा ना तू सत्यानाश कर देगा पैसे का, तू बारह परसेंट पे इन्वेस्ट करेगा, लेकिन ये पैसा मेरे पास रहा, तेरा ही पैसा है, तो मैं इसे जहां भी इन्वेस्ट कर रही हूं वहां से मुझे थर्टीन मिलेगा और अल्टीमेटली कंपनी की वैल्यू बढ़ेगी तो तेरी भी तो बढ़ेगी ना, मूर्ख आदमी। शेयर होल्डर्स बोल रहा है हाँ हाँ ओके ओके, कम से कम डिविडेंड दो, पूरा तुम ही रख लो।
सो आसान भाषा में कंपनी का रेट ऑफ रिटर्न अगर शेयर होल्डर्स के एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न से ज्यादा है तो कंपनी वो सारा पैसा अपने पास रखेगी, उल्टा है तो कंपनी सारा पैसा बांट देगी। कुछ बात समझ में आई? तो आज के बाद आपसे अगर जीवन में कोई सवाल पूछता है कि ऑप्टिमम डिविडेंड पॉलिसी क्या होता है, तो उसको बोलना पहले सिचुएशन दे तो मैं बोलूंगा। फिर सामने वाला सिचुएशन देगा कि कंपनी का रेट ऑफ रिटर्न 15% है, शेयर होल्डर्स का एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न 10% है, तो तुम बताओ ऑप्टिमम डिविडेंड पॉलिसी क्या है? 100% रिटेन करो, क्योंकि कंपनी के पास पैसा रहा तो ज्यादा अर्न कर लेगी ना, मतलब शेयर होल्डर्स को मत बांटो। तो ये होगी ऑप्टिमम डिविडेंड पॉलिसी, खेल खत्म। 100% कंपनी ने अपने पास रखना चाहिए, अदरवाइज शेयर होल्डर्स का एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न ज्यादा है और कंपनी का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कम है, तो वहां पे ज्यादा में ज्यादा बांट दो, यही ऑप्टिमम है। और अगर एक शेयर होल्डर्स का एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न और कंपनी का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट इक्वल है तो कुछ भी करो, any policy will be the optimum dividend policy. फिर अपने पास रखो बांटो, आधा अपने पास रखो आधा बांटो, 40 अपने पास रखो 60 बांटो, 60 अपने पास रखो 40 बांटो, कोई भी पॉलिसी रखो सब ऑप्टिमम है, क्योंकि दोनों का सेम ही है ना। पैसा तेरे पास रहा चाहे शेयर होल्डर्स के पास रहा, किसी के पास रहने दो, उसके ऊपर रिटर्न तो सेम ही है। कुछ बात समझ में आई सभी को? किसी को इसमें कोई डाउट? All set? ये जो मैंने अभी डिस्कशन किया है ना, इस डिस्कशन के ऊपर 3 से 4 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, और ये डिस्कशन मैं ऐसा समझता हूं कि आप लोगों को 20% ही समझा होगा अभी, क्योंकि डिटेल में ये कहां पे आएगा, एक सेपरेट टॉपिक है जिसका नाम है डिविडेंड पॉलिसी। वहां पे एकदम डिटेल में इसका discussion with all the calculations, जितने भी मैंने अभी एग्जांपल लिए ना, और उससे भी ज्यादा। ये कहां पे हम लोग देखने वाले हैं? Dividend policy. ये 20% भी अभी समझ में आया तो मोर देन सफिशिएंट। क्लियर? चलो आगे, पक्का। उसके बाद डिसीजन क्राइटेरिया, जब भी आप कोई डिसीजन लोगे, बोलो बेटा कोई भी मतलब कौन सा? वेरी गुड, फाइनेंस, इन्वेस्टमेंट और डिविडेंड।
डिसीजन बोला तो आपके दिमाग में आ जाना चाहिए। डिसीजन मतलब फिनांस या इन्वेस्टमेंट या डिविडेंड। तो जब भी आप इन तीनों में से कोई भी डिसीजन लोगे तो आप कौन-कौन सी चीजें देखने वाले हो, कौन-कौन से क्राइटेरिया है। आपको अगर बोला इससे शादी करना है तो आपके कुछ क्राइटेरिया है ना, पैसा कितना कमाता है, दिखने में कैसा है, क्या रह, कहाँ रहता है, खुद का घर है कि भाड़े का घर है, खाता पीता क्या है, पार्टी करता है कि नहीं करता है, समझ में आया क्या? तो वैसे डिसीजन के पहले के कुछ क्राइटेरियाज है। It depends upon the objective to be achieved. जब भी कोई डिसीजन लोगे तो उस डिसीजन के पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है वो आप सोचोगे ना, ये भी एक क्राइटेरिया है कि नहीं, यस और नो। आपको किसी से दोस्ती करनी है, उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है, बस एग्जाम तक मेरे को कुछ डाउट आया तो बस वो उतनी हेल्प मिल जाए उससे, यही आपका ऑब्जेक्टिव है। तो आप उस हिसाब से डिसीजन लोगे, उसके साथ कितना घुल मिल के रहना है, कितना खर्चा करना है, चाय का, नाश्ते का, खाने पीने का नहीं। बट आपको किसी के साथ लाइफ टाइम रहना है, शादी भी करनी है उसके साथ, तो आपके सारे जेब खुले हैं उसके लिए। My all cards are always open for you, है ना। खाना भी खिलाएंगे, तेरा रूम भाड़ा, तेरे पास पैसे नहीं इस मंथ में, एक काम करो तू मेरे से ले ले पांच हजार रुपए वापस, अरे छोड़ रहे तो जिंदगी भर अपने को साथ में रहना है, आगे पीछे देख लेंगे। समझ में आया क्या? तो जब भी आप कोई डिसीजन लोगे ना तो उसके पीछे कुछ ना कुछ क्राइटेरिया होते हैं, तो बस वो आपने सोचना है यहाँ पे। और ये हम लोगों को आगे हर एक टॉपिक के अंदर में, अच्छा ये पहला टॉपिक जो हम लोग देख रहे हैं ना, इसमें जितनी भी चीजें आपको हर टॉपिक में देखने के लिए मिलने वाली है, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि लिखो मत। हर एक टॉपिक में इसमें की सारी चीजें आपको हर एक टॉपिक में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चीजें मिलेगी देखने के लिए। तो पहले क्या है, it depends upon the objective. दूसरा objective while taking the decisions, ये एक्चुअल में दोनों सेम ही पॉइंट है। जैसे कौन कौन से ऑब्जेक्टिव है बेटा, maximization of return and minimization of the cost. तो जब भी आप कोई डिसीजन लोगे तो ये ही दो आपके ऑब्जेक्टिव रहने चाहिए। कौन से दो? रिटर्न ज्यादा से ज्यादा होना चाहिए, कॉस्ट कम से कम, मतलब कम में बम, कम कॉस्ट में ज्यादा मिलना चाहिए। उसके बाद while taking the decision two fundamental principles are there, very important, exam में थ्योरी क्वेश्चन आएगा। कौन से दो फंडामेंटल डिसीजन है, आप भी रियल लाइफ में फॉलो करते हो ये, कौन से दो डिसीजन है? Bigger and better. Bigger and better मतलब क्या, ज्यादा बेनिफिट प्रिफरेबल रहेंगे over the less benefit, yes और नो। और दूसरा, a bird in hand is better than two in bush. मतलब क्या, जैसे आपको मैंने बोला कि यार मुझे अभी दस हजार रुपये दो, एक साल बाद आपको मैं पंद्रह हजार रुपये दूंगा, यानी कितना परसेंट रिटर्न हो गया? पचास परसेंट। तो आपने एक साल बाद के पंद्रह हजार के चक्कर में आज के हाथ के दस हजार रुपए भी खो दिए। समझ में आया क्या? तो कोई होशियार बच्चा क्या बोलेगा? अ बर्ड इन हैंड, यानी आज मेरे हाथ में जो है मैं उससे संतुष्ट हूँ। फ्यूचर में दस लाख मिलेगा, एक करोड़ मिलेगा, मुझे इससे कोई लेन देन नहीं। अभी कितना है मेरे हाथ में, अभी इस समय, यस और नो। काफी ऐसी पॉलिसी होती है, देखो ना जरा, कोई कोई स्कीमें लेके आता आपके पास में कि यार एक काम कर, देख आज तू सौ रुपए इन्वेस्ट कर, एक महीने बाद तुझे मिलेगा एक सौ दस रुपए, यानी दस रुपए एक्स्ट्रा मिलेगा, और वो एक सौ दस रुपए तू फिर से रीइन्वेस्ट कर देगा तो पांच साल बाद तुझे मिलेगा दस हजार रुपए। तो ये क्या बोलेगा? नो नो, जो बेनिफिट अर्ली मिल रहे हैं वो पहले मैं ले लेता हूं, पांच साल बाद का किसने देखा, यस और नो। तो इसका मतलब ये हुआ early benefits are preferred over later benefits. पहले मिला हुआ बेनिफिट कभी भी ज्यादा अच्छा है एज कंपेयर टू बाद में मिलने वाले बेनिफिट से। एंड बिगर बेटर का मतलब क्या है? Bigger benefits are preferred over smaller benefits, yes और नो। सर इसमें क्या प्रिंसिपल है? ये तो आज का पहले का बच्चा भी बोल देता, हाँ मुझे पता है, बट लिख करके दिया है, मॉड्यूल में भी है, तो बताना मेरा कर्तव्य है। सो, जब भी आप डिसीजन लेंगे तो दो प्रिंसिपल आप लोगों ने हमेशा के लिए फॉलो करना है। दोनों प्रिंसिपल समझ में आएगा सभी को? बिगर एंड बेटर एंड दूसरा bird in hand is better than two in bush. Exam में तीन से चार बार थियरी क्वेश्चन पूछा हुआ है, कौन से दो फंडामेंटल प्रिंसिपल है। चार ऑप्शन के अंदर में दो दो प्रिंसिपल देते हैं, कुछ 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 वर्ड इधर उधर करके, तो आपको वर्डिंग्स ध्यान रखने हैं। Bigger and better and a bird in hand is better than two in bush, बरोबर है। हाथ में जो पक्षी है पहले उसके तरफ ध्यान रखो, घोंसले में दो पक्षी होंगे, उसको पकड़ने के चक्कर में हाथ का भी उड़ जाएगा, नहीं तो। एक स्टोरी थी कोई तो ऐसे पहले। एंड कौन कौन से डिसीजन मेकिंग क्राइटेरिया है? सबसे पहले अर्जेंसी। जब भी आप डिसीजन लोगे तो अर्जेंसी को ध्यान में रखोगे। अर्जेंसी क्या चीज होती है? कैपिटल बजटिंग टॉपिक में आएगा, प्लीज ध्यान देना अच्छे से। मान लो मैं कहीं तो पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं, लेकिन मुझे रिटर्न जल्दी चाहिए, अर्जेंसी, यस और नो। तो this is one of the criteria while taking the decision. दूसरा क्या है? पेबैक। पेबैक तो हर कोई देखता है, आप भी तो देखते हो पेबैक। cs करने के लिए खर्चा कितना लगने वाला है बेटा बताओ पूरा? cs करने के लिए कितना खर्चा लगेगा? आपकी कोचिंग की फीस, अरे भाई साहब कोचिंग की फीस बोलते ही तो पांच हजार से लेके पचास हजार तक। पांच हजार में भी बहुत ग्रुप है और पचास हजार में बहुत ग्रुप है। समझो पचास हजार रुपए कोचिंग की फीस है, इंस्टीट्यूट का तीनों साल का रजिस्ट्रेशन का तीस हजार, पचास एग्जीक्यूटिव का, सीसेट तो हर कोई फ्री में ही कर रहा है आजकल, बट हम लोग ले रहे हैं आठ दस हजार रुपए, पचास और दस साठ, प्रोफेशनल के सत्तर हजार, एक तीस, तीन साल की फीस तीस हजार और दो लाख रुपए।
cs का दो लाख रुपए का है ना खर्चा, और साल कितने लग रहे हैं आपको? चार साल। अगर आप एक Attempt में क्लियर हो जाते हो तीनों एग्जाम और आर्टिकलशिप भी आपकी हो जाती है तो कितना साल? चार साढ़े चार साल। चार साढ़े चार साल में आपने दो लाख रुपए उड़ाए, और बाकी आपका रहने खाने पीने का और समझ लो दो लाख, टोटल चार लाख रुपए। तो आप cs बनते ही आपका सबसे पहला टारगेट क्या रहेगा मालूम है क्या? जो चार लाख लगे हैं वो जल्दी से जल्दी मुझे वापस चाहिए, पे बैक। तो पे बैक का पीरियड शॉर्टर रहना अच्छी बात है या लॉन्गर रहना अच्छी बात है? शॉर्टर। जितने जल्दी पैसा रिकवर हो वो ज्यादा अच्छा। सर ये इसका अपने fm के अंदर में क्या कनेक्शन? मैंने एक मशीन परचेस किया, वो मशीन की कीमत दस लाख रुपए है, उस मशीन से मैं ये प्रोडक्ट बनाता हूं और ये प्रोडक्ट हर साल मैं बेचता हूं, इसका अंदाज सेल भी बता सकता हूं। तो ये प्रोडक्ट बेच बेच के बेच बेच के मुझे जो भी नेट प्रेजेंट उसका कुछ वैल्यू या अमाउंट कुछ मिल रहा है, तो वो अमाउंट मैं हर बार इकट्ठा करूंगा और देखूंगा कि मशीन का मेरा पूरा पैसा रिकवर हुआ कि नहीं हुआ। दस लाख की मशीन है, उस मशीन से माल बना करके बेच करके दस लाख रुपए वापस लाने के लिए दो साल लग रहे हैं। तो बताओ पे बैक पीरियड कितना हो गया? दस लाख की मशीन है, उससे माल बना करके बेच करके दस लाख कमाने के लिए पांच साल लग रहे हैं। बोलो पे बैक पीरियड कितना हो गया? पांच साल। तो आपका जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट रिकवर करने के लिए जो भी पीरियड लगता है, that period will be called as pay back period. क्या बोला मैंने? इनिशियल इन्वेस्टमेंट को रिकवर करने के लिए जो भी पीरियड लगता है उस पीरियड को हम लोग क्या बोलते हैं? पे बैक पीरियड। कौन से टॉपिक में आएगा ये? Capital budgeting. Capital budgeting, rate of return, capital budgeting. ये भी एक क्राइटेरिया है डिसीजन मेकिंग का। अगर आप कोई डिसीजन ले रहे हो तो आप ये भी सोचोगे कि उस पर रिटर्न कितना मिल रहा है। उसके बाद अनडिस्काउंटेड बेनिफिट और डिस्काउंटेड बेनिफिट, ये दोनों हम लोग कहां देखेंगे? टाइम वैल्यू ऑफ मनी में। सर टाइम वैल्यू ऑफ मनी है क्या? और एक है प्रेजेंट वैल्यू मेथड और आईआरआर, ये दोनों भी आएगा कैपिटल बजटिंग में। सर ये आईआरआर अभी बता दो ना, डेढ़ घंटे का कॉन्सेप्ट है एग्जैक्ट। जब आप लिख करके रखना, जब कैपिटल बजटिंग आएगा तब मैं बताऊंगा। तो ये सब क्राइटेरिया है। एक्चुअल में इंस्टीट्यूट ने पहले चैप्टर में आईआरआर ये वर्ड भी नहीं देना चाहिए था, फिर भी अगर आपको समझाना है तो एक मैं गावरान एग्जांपल लेता हूं, आपको थोड़ा बहुत आइडिया आ जाएगा। आपने बैंकों से कभी लोन लिया होगा या आपके घर वाले ने किसी ने लोन लिया होगा? लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना रहता है? आठ या नौ परसेंट। लेकिन एक्चुअल में आप उससे ज्यादा देते हो। आप एक्चुअल में देते हो फॉर एग्जाम्पल बारह परसेंट, आपको पेपर पे कितना दिख रहा है? नाइन परसेंट। आप एक्चुअल में जब उसको सारा लोन रिपे करोगे at the end of the story, जब आप रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे ना, तो आपको दिखेगा अरे यार मैंने तो बारह तेरह परसेंट दे दिया। तो वो जो बारह परसेंट है ना वो है आईआरआर बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से।
आपको क्या लग रहा है नौ दिया, एक्चुअल में आपने कितना दिया? बारह। बस अब ये कैसे, इसके लिए हम लोग कहां देखेंगे? Capital budgeting. आपके सिलेबस का one of the toughest concept है आईआरआर। पिछली बैच वालों को इजी लगा था, देखते हैं इस बैच में कैसा लगता है आपको। कॉन्सेप्ट बताऊंगा विथ एकदम रियल लाइफ एग्जाम्पल, और एग्जाम में आईआरआर के ऊपर एक क्वेश्चन फिक्स है, तो अभी नहीं देखेंगे, तो अभी आ जाओ। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं किसके बारे में, टाइम वैल्यू ऑफ मनी के बारे में। अरे ये क्या हो गया इसको, अच्छा खत्म हो गया क्या यहाँ पे? देखो ध्यान देना, अभी लिखना मत, हाँ कल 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 ही स्टार्ट करूंगा, बट एक थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं अभी, क्योंकि हमारे पास अभी भी पूरे पांच मिनट और है, तो एक बेसिक आइडिया देता हूं। अच्छा, fm के अंदर मैं अब तक जो बताया उसमें किसी बच्चे को कोई डाउट है तो प्लीज बोलो बेटा। हाँ, जो भी मैंने अभी तक fm में बताया एक डेढ़ घंटे में, पिछला लेक्चर और ये लेक्चर मिला करके, किसी बच्चे को उसमें कोई डाउट अब तक जो देखा? सिंपल है ना, पिछले दो मतलब लास्ट लेक्चर और ये लेक्चर का डिस्कशन का मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है? पैसा कहाँ से रेस करना है, पैसा कहाँ यूटिलाइज करना है। जब पैसा रेस करेंगे तो ये देखेंगे कॉस्ट कम से कम होना चाहिए, और पैसा यूटिलाइज करेंगे तो ये देखेंगे कि रिटर्न ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए। और जब भी हम लोग डिसीजन लेंगे तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में तीन टाइप के डिसीजन आते हैं, इन्वेस्टमेंट, डिविडेंड और फाइनेंस। और कोई भी डिसीजन लो, डिसीजन के कुछ क्राइटेरिया होते हैं, वो सारे क्राइटेरिया हमारे बैक ऑफ द माइंड में होने चाहिए। और दो फंडामेंटल प्रिंसिपल है, bigger and better and a bird in hand is better than two in bush. इसके अलावा और क्या देखा? क्या बात कर रहे हो सर, इतने देखा? हाँ ये तो देखा, बट अगर ऐसी एकदम से बोल देता तो तुमको इस चीज समझ में नहीं आती, राइट? और हाँ एक और चीज देखिए, जब भी आप किसी भी सोर्सेस से फंड रेस करते हो तो उस सोर्स की कुछ ना कुछ कॉस्ट होती है, और उसी कॉस्ट को हम लोग कैलकुलेट करने वाले एक टॉपिक में जिसका नाम है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, बरोबर? तो अब सिर्फ एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं, अच्छे से ध्यान देना, लिखना मत, कल से आपको बहुत सारी चीजें लिखनी है। अभी बस स्क्रीन पे ध्यान दो, किताब विताब बंद कर दी तो भी चलेगा, सिर्फ ध्यान देना अच्छे से। क्या लिख रहा हूं मैं यहाँ पे? टाइम वैल्यू ऑफ मनी। किसी बच्चे को इसके बारे में कोई आइडिया कहीं देखा, कहां सुना होगा, कुछ पढ़ा लिखा होगा तो time value of money basically क्या है बोलो बेटा, देखा था, बोलो क्या बोल सकते हैं इसको? Time value of money, okay, और कोई? वेरी गुड, अब सब अच्छे से ध्यान दो, सब कोरा कागज है ना एकदम, तो जो मैं लिखवा रहा हूं अच्छे से लिखोगे ना सब लोग, और अच्छा वो आपको भी याद नहीं आ रहा, बट अब यहां से आगे ध्यान रखना सारी चीज, ठीक है। सो यहाँ पे एक सेंटेंस लिख रहा हूं, आपने अभी लिखने की जरूरत नहीं है, कल वापस बताऊंगा, कल सारा पीपीटी पे रहेगा तो लिखने की जरूरत नहीं रहेगी आपको। हाँ बट रिवाइज कर लेना, रिवाइज करना, आज भी रिवाइज करना। क्या लिख रहा हूं देखो जरा, value of rupee one today, value of rupee one today is more than value of rupee one tomorrow. क्या मतलब है इसका? आज के एक रुपए की वैल्यू कल के एक रुपए की वैल्यू से ज्यादा है। सर ऐसा क्यों? मैं बोलता नहीं हूं, डायरेक्ट एक रियल लाइफ एग्जांपल दे रहा हूं। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आपने जवाब देना है। मैं आपको आज दस हजार रुपए दूं या एक साल बाद दस हजार रुपए दूं? हाँ, कैसा बोला सबने? आज। एक सेकंड भी लगा गया आपको? ये आपने क्यों बोला ऐसा मालूम है क्या? क्योंकि आपके बैक ऑफ द माइंड को ये मालूम है आज के दस हजार की वैल्यू एक साल बाद के दस हजार रुपए की वैल्यू से ज्यादा है, इसीलिए आपने क्या बोला? आज दो। इसीलिए आपने क्या बोला? आज दो। और ये क्यों ज्यादा है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है? अति सुंदर, बहुत सही बोला बच्ची ने। आज अगर दस हजार आपने अगर हमें दे दिए सर, तो हम बैंक में इन्वेस्ट कर देंगे, एफडी बना लेंगे, शेयर्स खरीद लेंगे। मान लो टेन परसेंट पे आपने इन्वेस्ट किए तो एक साल बाद वो दस हजार कितने हो जाएंगे? इलेवन थाउजेंड। आज के ten thousand ten percent per annum पे इन्वेस्ट किए तो टेन थाउजेंड के ऊपर टेन परसेंट यानी कितना हुआ? वन थाउजेंड। तो दस हजार का एक साल बाद कितना हो गया? ग्यारह हजार रुपए। तुम बताओ, मैं एक साल बाद कितना देने वाला था? दस ही देने वाला था, बट आपने उसके कितने बना दिए? ग्यारह। इसीलिए हर कोई क्या चाहता है कि आज दो पैसा। और इसके पीछे का लॉजिक क्या है, ये जो मैडम ने बताया उसी को एक सेंटेंस में मैं बोलना चाहूंगा, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। आज आपके पास अपॉर्चुनिटी है ना उसे इन्वेस्ट करने की। कुछ बात समझ में आई क्या? इसीलिए टाइम वैल्यू ऑफ मनी ये कॉन्सेप्ट आया, means money have time value. पैसा समय पे मिला तो ही काम का है। मैंने आपको बोला बच्चों जाओ यार, सबको मैं सौ सौ करोड़ रुपए दे दूंगा, लेकिन कब? आज के पांच सौ साल बाद। कोई वैल्यू है क्या उसकी? नो। कुछ बात समझ में आई? तो बस एक इसी वाक्य, इसी सेंटेंस की मदद से हम लोग पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले, और इसमें फॉर्मूलाज है, ठीक है, इसमें फॉर्मूलाज है। तो कल से आपके जीवन में fm के लिए आप एक छोटी सी बुक और लेके आओगे, उसका नाम रहेगा फॉर्मूला बुक, या जो भी आपको उस बुक का नाम लिखना है लिखो। और जब बैच खत्म हो जाएगी, हर किसी ने ना उस बुक का एकदम ऐसा इनोवेटिव नाम सोचना है, और जब बैच खत्म हो जाएगी तब उस बुक को आपने पब्लिश करवा देना, और अलग-अलग काउंटर पे आपके सिटी में जो भी किताबों के बुक स्टॉल है, अरे हाँ पब्लिश करवा देना ना, कॉपीराइट हो जाएगा आपका। पचास-पचास रुपए में भी बेची तो सेल होगा कि नहीं होगा?
तो मतलब सोचो जब बैच खत्म हो जाएगा तब आपका fm फॉर्मूला बुक नहीं मिलता। आप मार्केट में जाओ देखो fm के फॉर्मूला बुक, ये बुक, चार्ट वार्ट मिलते कि नहीं मिलते? लोग बेचते ही नहीं, यहाँ पे भी पचास रुपए में चार्ट बेचते हैं, सौ रुपए में फॉर्मूला बुक बेचते हैं। अरे मैं सीरियस हूँ, आप मजाक में ले रहे हो इस चीज को। तो अच्छे से फॉर्मूला बुक मेंटेन करो और उसके बाद में उसको टाइप करने दे देना। ये आपकी हैंडराइटिंग बहुत अच्छी है तो हैंड रिटन उसको पूरा उसकी कॉपी बनवा करके पब्लिश करवाने का काम मेरा, तो उसको बेच देना आपने जहां बेचना है। यस और नो? तो बिल्कुल बेच सकते, उसकी कॉपी बेचना है, ओरिजिनल नहीं। यस और नो? और जिसका जिस जितना अच्छा लिखा रहेगा उसका उतना ज्यादा सेल रहेगा। तो आप कैसे लिखोगे? फॉर्मूला में लिखवा के दूंगा, उस फॉर्मूला में कौन कौन से वेरिएबल आते हैं वो लिखवा के दूंगा, फिर उस फॉर्मूला का एप्लीकेशन कहां पे होता है। बच्चों को फॉर्मूला याद रहता है लेकिन यही नहीं पता रहता कि कौन सा फॉर्मूला कहां यूज करना है, तो उसका एप्लीकेशन भी आप लिखना। तीनों चीज आप अच्छे से लिखना। तो कल से आपके पास fm की दो बुक रहेगी, एक रहेगी मेन बुक जो आप अभी लिख रहे हो जिसमें, और दूसरी कौन सी रहेगी, एक छोटी सी फॉर्मूला बुक। यस और नो? पैसा कमाना है तो एक अच्छा रास्ता है। और कहीं ना कहीं साथ, अच्छा मुझे एक बात बताओ, अच्छे से लिख लोगे तो गलत क्या है? और जो कोई भी बेचारे बाकी बच्चे उनकी हेल्प हो जाएगी ना पचास सौ रुपए में, और क्या होगा। और आपके भी होम टाउन में कहीं ना कोई बुक स्टॉल तो होगा ही, वहां पे भी दे देना, क्योंकि आप तो आपके होम टाउन के हीरो। अगर कोई छोटे मोटे गांव से आया, पूना शहर में बच्चा पढ़ने के लिए गया और वापस जब गांव जाता है तो गांव के सारे एकदम सब छोटे मोटे बच्चे बच्चे लोग इकट्ठा हो जाते हैं ना, भैया मैं क्या करूं, मैं भी टेंथ में हूं, मैं इलेवेंथ में हूं, मैं क्या करूं, तो हर कोई आपको भगवान मानता है। तो बोलना बेटा देख मेरी एक ये फॉर्मूला बुक है, तो cs करेगा तो आगे, और दूसरा एक मोटिवेशनल बुक है ना, थॉट्स, वो भी बना करके रख। अरे सब सेल होता है। अरे नीचे पत्थर बेच रहे हैं, मालूम है ना, वो नीचे अपने यहाँ पे नीचे जो शॉप है जहां से आप सब स्टेशनरी लेते हो, वो इतनी बड़ी भरनी रखी है, उसमें पत्थर रखे हुए हैं। अरे बच्चे पत्थर खाते हैं ना कभी टेंशन में रहते तो। अभी जाना नीचे जीरो फ्लोर पे, कौन सा एके पे, तो वहां पे काउंटर पे इतनी बड़ी ऐसा डब्बा रखा हुआ है, उसमें पैकेट है छोटे छोटे ट्रांसपेरेंट पन्नियां स्टेपल मार के रखी है, वो उठा के देखना बहुत भारी है वो, उसमें पत्थर ही तो है सारे। अरे बच्चे खाते हैं ना, मिट्टी नहीं खाई क्या बचपन में कभी? तो वो बेच रहे वो, तो तुम्हारा लिखा हुआ बुक नहीं बिकेगा क्या? तुमको अभी भी यकीन है, अभी जाना नीचे जाके देखना, बोलना सर वो भैया वो पत्थर चाहिए खाने वाला, देखो तुमको दो पांच रुपए में बेच देगा। है वैसा, अभी तुम पूछ लेना, दो या चार रुपए में कुछ बेचता है। चलो okay, thank you very much, love you all, take care, bye. मैं गांव से हूँ, सिर्फ फेस टू फेस बैच का सही बोल रहा हूँ। हाँ देख सही बोला कि मैंने, लो अभी के अभी यहाँ पे सबूत भी आ गया। थैंक यू वेरी मच यार।
चलो बाय यार बच्चों, बाय बाय। अच्छा चिराग सर का लेक्चर है अभी, है ना? बोल के रखा ना। हाँ बेटा है। कौन पूछ रहा है यहाँ पे? यस जी हाँ सर, हंड्रेड पेज इनफ है क्या फॉर्मूला बुक के लिए? हाँ बेटा इनफ है, सौ पेज की बुक में हो जाएगा काम पूरा। छोटी बुक रखो ना, छोटी वो जो आती ना ए फोर साइज की आधी छोटी बुक रखो, या बड़ी बुक मत रखो, फिर मजा नहीं आएगा। एक फॉर्मूला बुक वाला जो फील आना चाहिए ना वो नहीं आएगा। बचपन में मारुति की बुक रहती थी ना छोटी सी, छोटी, तो छोटे साइज की बुक रखो, उसके अंदर में सारे फॉर्मूला लिखना अच्छे से।